नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज इस वीडियो में हम कक्षा पाँच हिंदी का नवा पाठ शुरू करने वाले हैं, जिसका नाम है एक माँ की बेबसी। बेबसी अर्थात एक ऐसी सिचुएशन जिस पे आपका बस ना चले, आप चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते, लाचार असहाय महसूस करते हैं। तो ये कविता है आपकी, इसको पढ़ेंगे और समझेंगे कि क्या बेबसी है एक माँ की, किस चीज़ से वो परेशान है। लेकिन कविता पढ़ने से पहले कुछ एक जो नए शब्द आए हैं इसमें, उनका अर्थ आपको बताया जाएगा, उसके बाद समझेंगे। और आपको NCERT में कविता के आखिर में जो प्रश्न दिए हुए हैं उनके उत्तर भी हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। कहने का मतलब है ये कविता आपकी पूरी तरीके से कवर हो जाएगी इस वीडियो में। शुरू करते हैं। सबसे पहले शब्दार्थ। अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। पहला शब्द है अदृश्य। अदृश्य मतलब जो दिखाई न दे, गायब हो जाना। अजूबा थोड़ा सा अजीब, अलग, आश्चर्यजनक। भिन्न, भिन्न मतलब बाकियों से अलग जो दिखता है, भिन्न है, पृथक है। इशारों से, संकेतों से, साइन लैंग्वेजेस से। भयभीत होना, डरना, खौफजदा होना। झटपटाहट अर्थात बेचान, बेचैनी। निहारती रहती, निहारना मतलब देखना। बेहतर, अच्छा, जब आप दो चीज़ों की तुलना करते हैं उनमें जो आपको ज़्यादा अच्छा लगता है उसे आप बेहतर कहेंगे। बेबसी, जैसा आपको बताया गया, लाचारी। तो ये कुछ एक शब्द है, एक बार फिर से देख लीजिए। बेबस, लाचार होना, झटपटाना, बेचैनी, भिन्न, अलग और अदृश्य जो दिखाई ना दे। पाठ नौ, एक माँ की बेबसी। इस कविता को पढ़ते समय आंखों के सामने कई चित्र बनते हैं। बचपन का चित्र, बचपन के खास समय खेल और साथियों का चित्र। उन साथियों में एक खास साथी रतन का और एक माँ का चित्र। इसे पढ़ो और महसूस करो। ये जो कविता है आपकी, खाली इसको सिर्फ पढ़ने के लिए, रटने के लिए, प्रश्नोत्तर देने के लिए नहीं पढ़ना है। इसको थोड़ा सा आप महसूस करने की कोशिश करिएगा। और जब आप पढ़ रहे हो तो आपके आंखों के सामने एक चित्र बनना चाहिए, कुछ दोस्तों का, एक छोटे बच्चे का जिसका नाम है रतन और उनकी माँ का। कविता धीरे धीरे पढ़ने की चीज़ है, उसे मन में उतरने में काफ़ी समय लगता है। कभी कभी तो बरसों बाद जब बचपन की पढ़ी कविता पढ़ते हैं तो लगता है पहली बार पढ़ा है इसे। कविता पढ़ने के बाद मन के किसी कोने में घर बना लेती है, किसी मौके पर वह उभर आती है। जब आप बड़े होंगे, आपने जो कविताएं पढ़ी है, और कई बार आपके पेरेंट्स भी आप कुछ कविता पढ़ते हैं जो उनको याद आती है कि उनके सिलेबस में भी थी, तो आप भी जब बड़े होंगे पुरानी कविताएं आप पढ़ेंगे तो लगेगा कि पहली बार पढ़ रहे हैं, और बहुत देर बाद जाकर कई बार कविताएं आपको समझ आती है कि वो एक्चुअली में कहना क्या चाहती हैं। उतनी सरल नहीं होती कविताएं जितने हमें लगती है। पाठ आपने पढ़ा, समझ लिए, प्रश्नों के उत्तर दे दी, लेकिन कविताओं में गहराई होती है।
कविता कहानी सबके साथ यह होता है, इसीलिए हम इससे चिंत, हमें इससे चिंतित होने की ज़रूरत नहीं कि कविता एक बार में पूरी तरह समझ में आ रही है या नहीं। अगर उससे सिर्फ एक चित्र भी उभरता है तो भी कविता कामयाब है। अब कविता को ये नहीं सोचना है कि हमें तो समझ नहीं आई इसमें क्या लिखा है। जैसा कि कहा गया, इसको समझने में बहुत आपको समय लगेगा, लेकिन चिंता की बात नहीं है। अगर कविता को पढ़ के आपके मन में कुछ फील हुआ, कुछ आपको महसूस हुआ, एक चित्र आपके सामने उभरा, तो भी समझ लीजिए कि वो पढ़ना आपका कामयाब हो गया है। पहली बार आई थिंक ये कविता से पहले आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया गया है, क्योंकि सच में ये कविता बहुत अच्छी है और आपके दिल को छू जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। न जाने किस अदृश्य पड़ोस से निकल कर आता था वह खेलने हमारे साथ, रतन जो बोल नहीं सकता था। एक बच्चा रतन है जो बोल नहीं पाता, तो पता नहीं, ये किसी ने कविता लिखी है कि पता नहीं किस अदृश्य पड़ोस से, कभी पता ही नहीं चला कि वो कहाँ से आता है, दिखाई नहीं दिया, पता नहीं कहाँ से आता था वो निकलकर, क्या करने हमारे साथ खेलने के लिए। बच्चे का नाम था रतन जो कि बोल नहीं सकता था। खेलता था हमारे साथ एक टूटे खिलौने की तरह, देखने में हम बच्चों की ही तरह था वह भी एक बच्चा, और हमारे साथ खेलता था जैसे एक टूटा हुआ खिलौना होता है ना, बहुत कुछ वो नहीं कर पाता, हालांकि बाकी खिलौने के साथ है लेकिन उतना कारगर नहीं है। तो ऐसे ही दूसरे बच्चों के साथ खेलता था जैसे कि टूटा हुआ है अंदर से, देखने में तो हम जैसा ही लगता था, लेकिन ये जो टूटने की बात कही गई है ये अंदर से टूटने की बात कही गई है, जिसको कि हम बाद में पढ़ेंगे तब और अच्छे से समझेंगे। लेकिन हम बच्चों के लिए अजूबा था क्योंकि हमसे भिन्न था, लेकिन हमें वो थोड़ा अजीब लगता था, अजूबा लगता था, अलग लगता था, क्योंकि हमसे बिल्कुल अलग था। थोड़ा घबराते भी थे हम उससे क्योंकि समझ नहीं पाते थे उसकी झटपटाहटों को, न इशारों में कहीं उसकी बातों को, न उसकी भयभीत आँखों को। तो हम उससे थोड़ा सा घबराते भी थे, डरते भी थे, क्योंकि जब उसके अंदर की झटपटाहटें, घबराहटें जो भी होती है, खेल के समय आप देखिए आप बिना बोले रह ही नहीं पाते हैं। कितनी लड़ाइयाँ होती है, कितनी बार आर्ग्यूमेंट्स होती है, बहस हो जाती है, आपके दोस्तों के साथ भी आपकी लड़ाई हो जाती है, और सोचो कि आप ऐसा कोई काम कर रहे हैं लेकिन बोल ही नहीं पाते। उस बच्चे के मन में खुद भी बहुत घबराहट होती है कि मैं जो कहना चाह रहा हूँ क्या ये समझेंगे या नहीं, या फिर ये मुझे अपने साथ खेलने देंगे भी या नहीं, है ना। तो उसके अंदर जो घबराहट थी, जो झट झटपटाहट थी, उसे हम नहीं समझ पाते थे, ना ही जो इशारों में वो कहता था उसे समझ पाते थे, ना उसकी आंखें जो थोड़ी भयभीत, भयभीत मतलब थोड़ी डरी हुई लगती थी, ना हम उसको समझते थे, इसलिए थोड़ा डरते भी थे।
हर समय दिखती उसके अंदर की झटपटाहटों को। जितनी देर वह रहता, पास बैठी उसकी माँ निहारती रहती उसका खेलना। तो जब तक वो बच्चा वहाँ खेलता था, बाकी बच्चों के माँ बाप नहीं जाते, लेकिन उसकी माँ वहीं पर बैठी रहती थी और निहारती रहती थी, देखती रहती थी अपने बच्चे को खेलते हुए। अब जैसे जैसे कुछ बेहतर समझने लगा हूँ उनकी भाषा जो बोल नहीं पाते हैं। अब मैं बड़ा हो गया हूँ, ये कुंवर नारायण जी ने अपने बचपन में किसी बच्चे को देखा होगा, उनके ऊपर ये कहानी लिखी है। तो ये कहता है कि अब मैं बड़ा हो गया हूँ, अब उनकी भाषा को समझने लगा हूँ जो बच्चे बोल नहीं पाते हैं। अब याद आती रतन से अधिक उसकी माँ की आँखों में झलकती उसकी बेबसी। और अब मुझे रतन से ज़्यादा उसकी माँ की याद आती है और उनकी आँखों में जो बेबसी थी उस वक्त, अपने बच्चे को बाकी बच्चों की तरह खेलता हुआ देखने की, बोलता हुआ देखने की। लेकिन ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते। रतन जो कि बचपन से ही बोल नहीं पाता था, तो माँ कुछ भी नहीं कर सकती, लेकिन चाहती है कि उसका बच्चा भी दूसरों की तरह ही दिखे, उसकी तरह ही खेले बोले। वो बेबस हो होकर लेकिन सिर्फ उसको देखती रहती थी चुपचाप खेलते हुए। तो कुंवर नारायण जी कहते हैं कि अब जब मैं समझने लगा हूँ कि वो क्या कहते हैं, तो रतन से ज़्यादा मुझे उनकी माँ याद आती है और उनकी माँ की आँखों में जो बेबसी थी एक अपने बच्चे को खेलता हुआ देख के, वो मुझे बहुत याद आती है। ये है आपकी कविता। जैसा मैंने कहा, रटने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप एक बार पढ़ ले और अगर वो चीज़ महसूस भी कर ले उतना भी काफ़ी है। चलिए, उम्मीद है कविता आपको पसंद आई होगी। लिखी है ये कुंवर नारायण जी ने। इसी के साथ ही प्रश्नोत्तर शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, यह बच्चा कवि के पड़ोस में रहता था, फिर भी कविता अदृश्य पड़ोस से शुरू हुई है। उसने कहा कि पड़ोस में ही रहता था रतन, खेलने अगर आते हैं बच्चे आस पड़ोस के ही खेलने आते हैं, लेकिन उसने उसने कहा कि एक अदृश्य पड़ोस से आता था। इसके कई अर्थ हो सकते हैं, जैसे कवि को मालूम नहीं था यह बच्चा ठीक ठीक किस घर में रहता है सही से, क्योंकि बाकी बच्चे क्या होते हैं, बोलते हैं, शोर मचाते हैं, सबको पता रहता है उस घर में वो रहता है, लेकिन एक बच्चा जो बिल्कुल चुपचाप रहता है, आप एक चीज़ देखिए, क्लास में भी अगर कोई बच्चा आपका ऐसा है जो कम बोलता है, किसी दिन वो एबसेंट अगर हो जाए तो ज़्यादा बच्चों को मतलब पता नहीं लगता इस बात का, लेकिन अगर एक बच्चा बहुत बोलता है, बहुत शैतान है और वो एबसेंट हो जाए तो सबको पता लग जाता है। तो यही बात है कि ये क्योंकि एग्जैक्टली शायद पता नहीं था लेखक को कि ये किस घर से आता है, या फिर हो सकता है पड़ोस में रहने वाले बाकी बच्चे एक दूसरे से बात करते थे पर यह बच्चा बोल नहीं पाता था, इसलिए पड़ोसी होने के बावजूद वह दूसरे बच्चों के लिए अनजाना था। इन दो में से कौन सा अर्थ तुम्हें ज़्यादा सही लगता है और कोई और, और अर्थ भी हो सकता है क्या? दूसरा अर्थ ज़्यादा अच्छा लगता है, पता लगता है कि अदृश्य पड़ोस से शायद यही मतलब होगा, क्योंकि किस घर में रहता था ऐसा नहीं होगा, अगर पड़ोस में है तो किस घर में कोई गूंगा बच्चा रहता है इतना तो पता होगा, लेकिन क्योंकि बाकी बच्चे आपस में बात करते थे, एक दूसरे को जानते थे, ये किसी से बात नहीं करता, हो सकता है इसलिए इसके दोस्त भी ना हो, तो इसलिए इसको अदृश्य पड़ोस से कहा गया। ये सिर्फ खेलने आता होगा शाम को, बाकी कोई इंटरेक्शन किसी और के साथ नहीं होता होगा। तो दूसरा जो कारण है अदृश्य पड़ोस शब्द लिखने का वो ये लगता है।
अंदर की झटपटाहट उसकी आँखों में किस रूप में प्रकट होती थी? चमक के रूप में। जब झटपटाहट होती है तो आपकी आँखों में चमक नहीं होती, खुशी के वक्त चमक होती है। डर के रूप में, घर जल्दी घर लौटने की इच्छा के रूप में। जल्दी घर लौटने की कोई बात नहीं है, पड़ोस में ही बच्चा रहता था और माँ साथ में थी, लेकिन एक डर के रूप में ज़रूर अंदर की छटपटाहट दिखती थी। डर किस चीज़ का? वही कि मैं जो कहना चाह रहा हूँ कह नहीं पा रहा हूँ, पता नहीं ये मेरी बात समझेंगे भी या नहीं, और अगर कहीं गलत ना समझ ले, वो कह रहा है आउट हो गया है ये, या फिर मान लीजिए पकड़म पकड़ाई खेल रहे हैं बच्चे, इसने मुझे नहीं छुआ, तो वो कैसे बताएगा बच्चा? तो अंदर कहीं ना कहीं डर रहता है। और फिर ये भी जैसा कि बताया कि पता नहीं मुझे अपने साथ खिलाएंगे अभी या नहीं, मेरे साथ दोस्ती करेंगे भी या नहीं, ऐसे बच्चों के मन में बहुत सारे डर रहते हैं, तो इनको थोड़ा सा हमें समझना है। तो डर के रूप में अंदर की छटपटाहट उसकी दिखती थी। तरह तरह की भावनाएं, नीचे लिखी भावनाएं कब या कहाँ महसूस होती है? अधीरता, कहीं जल्दी, कहीं जाने की जल्दी हो और जाना संभव न हो, जैसे स्कूल की छुट्टी में अभी काफ़ी देर है पर घर में कोई ऐसा मेहमान आने वाला है जिससे तुम बहुत पसंद करते हो, कोई मेहमान आ रहा है, आपकी मौसी आ रही है, मामा जी आ रहे हैं, आपका कोई कज़न आ रहा है जो आपको बहुत पसंद है, लेकिन स्कूल की छुट्टी अभी नहीं हुई, तो अंदर झटपटाहट रहती है ना, मन भी नहीं लगता पढ़ाई में, तो अधीरता, उतावलापन रहता है। तो ऐसे भी झटपटाहट दिखती है कई बार आपके अंदर, आपको खुद ये चीज़ महसूस होती होगी। मान लीजिए आपको कोई अवार्ड मिला है आज, तो घर जाने की कितनी जल्दी रहती है, घर जाके सबको दिखाऊंगा, मम्मी को दिखाऊंगा अपनी कि देखो मुझे फर्स्ट प्राइज़ मिला है, तो बहुत मन में रहता है कि कब छुट्टी और कब मैं घर जाऊं, तो वो भी एक तरीके की झटपटाहट ही है। दूसरी झटपटाहट इच्छा के रूप में दिखती है, किसी चीज़ को पाने की इच्छा हो पर वह तुरंत नहीं मिल सकती हो, जैसे भूख लगी हो पर खाना तैयार ना हो तो भी झटपटाहट रहती है। संदेश, किसी संदेश के रूप में जब कोई संदेश देना चाह रहा हो पर दूसरा समझ न पा रहा हो, जैसे शिक्षक से कहना हो कि घंटी बज गई है अब पढ़ाना बंद करे, पर उन्हें घंटी सुनाई न दी हो। मान लीजिए बेल हो गई, मैथ्स का पीरियड है और आपको मैथ्स नहीं अच्छा लगता, कोई ऐसा टॉपिक चल रहा है आपको समझ भी नहीं आ रहा, बेल हो गई, आप खुश हुए कि चलो अब पीछा छूटेगा, लेकिन मैम को बेल सुनाई ही नहीं दी, वो पढ़ाई जा रही है, तो भी अंदर झटपटाहट रहती है कि कैसे कहूँ कि मैम बेल हो गई है। तो ये कुछ आपको एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं जब आपको आपके अंदर झटपटाहट रहती है, इनमें से कौन सा अर्थ या संदर्भ इस बच्चे पर लागू होता है। तो I think संदेश का होता है यहाँ पर, उसको कोई अधीरता, कोई ऐसा नहीं है कि किसी को कुछ दिखाना है जल्दी जाकर, इच्छा भी बच्चे की कोई नहीं है, सिर्फ ये है कि वो कहना चाह रहा है कुछ लेकिन कह नहीं पा रहा है अपनी बात। तो तीसरा वाला ज़्यादा अच्छा लगता है, संदेश वाला ज़्यादा सूटेबल है कविता के उसमें। अब बात ये तो हुई झटपटाहट की बात, अब बात करते हैं घबराहट की। हमें जब किसी बात की आशंका हो तो घबराहट महसूस होने लगती है। हो ना कि कई बार ऐसा होता है कि कुछ बुरा होने वाला है या फिर मान लीजिए आपका एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया और रिज़ल्ट आने वाला है कल ही तो अंदर घबराहट रहती है कि पता नहीं क्या होगा। जैसे अंधेरा होने वाला हो और हर हम घर से काफ़ी दूर हो या अकेले हो तो भी अंदर घबराहट रहती है। समय कम और हमें कोई काम पूरा कर लेना हो, जैसे परीक्षा में देखा जाता है कि टाइम कम है, आपको आंसर आता भी है, आप लिख रहे हैं, लेकिन अंदर वो एक घबराहट रहती है कि पूरा लिख पाऊँगा या नहीं। यह डर हो कि दूसरे के मन में क्या चल रहा है, दूसरा मेरे बारे में क्या सोच रहा है। आपने कुछ कहा, मान लीजिए किसी को या फिर अपने टीचर को कुछ बोला, फिर मैम ने कोई रिप्लाई नहीं किया तो मैडम मेरे बारे में क्या सोच रही होंगी, या फिर कुछ आपने ऐसी शैतानी की है तो मन में एक घबराहट सी रहती है ना। तो घबराहट के ये तीन मायने हैं, जैसे पापा को मालूम चल गया हो कि कांच का गिलास तुमसे टूटा है, तो फिर अंदर ये रहता है कि अब क्या कहने वाले हैं ये। जो बच्चा बोल नहीं सकता वह किस किस बात की आशंका से घबराहट महसूस कर सकता है। एक बच्चा जो बोल नहीं सकता उसको क्या क्या मन में ऐसा लगता होगा जिससे वो घबराता होगा। बच्चा निम्न बातों से घबराहट महसूस करता होगा, वह अपनी बात औरों को समझा पाएगा या नहीं, कोई उसकी बात समझ पाएगा या नहीं। और दूसरा, उसकी इस कमी के कारण कोई उसके साथ खेलेगा या नहीं, क्योंकि वो बोल नहीं पाता। कई बार ऐसा भी देखा गया है बच्चे बड़े स्वार्थी हो जाते हैं, समझते नहीं हैं और आ, मैं इसको अपनी टीम में नहीं लूँगा, ये तो अच्छा नहीं खेलता या फिर ये बोलेगा नहीं, ऐसी कुछ बातें बोल देते हैं जो कि बहुत हर्ट होती है ऐसे बच्चों को, है ना। तो उसके अंदर इस बात की भी हो सकता है थोड़ी बहुत घबराहट रहती हो कि पता नहीं मेरे साथ खेलना भी पसंद करेंगे या नहीं, और क्या जो मैं कहूँगा वो समझेंगे या नहीं, कहीं कुछ गलत तो नहीं समझेंगे। तीसरा प्रश्न है, थोड़ा घबराते भी थे हम उससे क्योंकि समझ नहीं पाते थे उनकी घबराहटों को। रतन क्या सोचकर घबराता होगा? हमने यही देखा अभी, जो बच्चे बोल नहीं पाते वही सोचकर रतन घबराता था। इसका उत्तर आप लिखेंगे, रतन गूंगा था अतः अपनी बातें इशारों में समझाता था। वह बच्चों को अपनी बात इशारों से समझाना चाहता होगा, जब कोई उसकी बात समझ नहीं पाता तो वह घबरा जाता होगा। अब ये प्रश्न आपके लिए अपने दोस्तों से पूछकर पता करो कौन क्या सोचकर और किस काम को करने में घबराता है, कारण भी पता करो। अपने दोस्त का नाम लिखोगे किस बात से वो बहुत घबराता है और घबराने का कारण क्या है। भाषा के रंग, कवि ने इस बच्चे को टूटे खिलौने की तरह बताया है। जब कोई खिलौना टूट जाता है तो वह उस तरह से काम नहीं कर पाता जिस तरह से पहले करता था। संदर्भ के अनुसार खाली जगह भरो। जैसे गुड़िया पहिया, गाड़ी, माफ़ करिएगा, गाड़ी पहिया निकलने पर चल नहीं पाती, गुड़िया सीटी निकल जाने पर बोल नहीं पाती।
गेंद हवा निकल जाने पर उछल नहीं पाती। फुटबॉल वगैरह आप खेलते हैं अगर तो उसमें देखा होगा आपने, उछल नहीं पाती। जोकर चाबी निकल जाने पर चल नहीं पाता। ओके। बेबस शब्द बे और वश, इन दो के जोड़कर बना है। बे का मतलब बिना, वश मतलब जो आपके वश में ना हो बात, आपके कंट्रोल में ना हो। यह इस शब्द में यही बे छिपा है। इस सूची में तुम भी जोड़ कर लिखो, जैसे बेजान मतलब बिना जान के, बेचैन बिना चैन जिसको चैन ना हो, बेसहारा जिसका कोई सहारा ना हो, बेहिसाब जिसका हिसाब ना लगाया जा सके। ऐसे और शब्द लिखो जिसमें आगे बे आता हो और वो बे का मतलब बिना हो। बेईमान जिसका कोई ईमान ना हो, बेशर्म जिसमें शर्म ना हो, बेमिसाल जिसकी कोई मिसाल ना हो मतलब जिसके जैसा कोई दूसरा ना हो, बेघर जिसका घर ना हो, बेनाम जिसका नाम ना हो। तो ऐसे बे, इसको उपसर्ग कहते हैं हम, जो शब्द के आगे लगाए जाते हैं। अब उपसर्ग और प्रत्यय आपको पता होने चाहिए पांचवी क्लास के बच्चों को। आगे है देखने के तरीके। इस कविता में देखने से संबंधित कई शब्द आए हैं, ऐसे छह शब्द छांट कर लिखो जो देखने से संबंधित, जैसे अदृश्य देखने से संबंधित है जो दिखाई ना दे, अदृश्य। देखना तो है ही, माँ देखती रहती थी। इशारे, इशारे भी आप देखकर ही समझेंगे। आंखें देखने से संबंधित है क्योंकि आंखों से ही हम देखते हैं। एक शब्द आया है निहारती, निहारती भी उसी से संबंधित है, निहारेंगे आप आंखों से। झलकती, आंखों से ही आपकी जो उनकी माँ की बेचैनी है वो झलकती थी, बेबसी है वो झलकती थी। ये छह शब्द हो गए। हाँ जी। माँ की आंखों में झलकती उसकी बेबसी। आंखें बहुत कुछ कहती है, वे तरह तरह के भाव लिए हुए होती है। नीचे ऐसी ही कुछ आंखों का वर्णन है, इनमें से कौन सी नज़रें तुम पहचानते हो? सहमी नज़रें, जब आप सहम जाते हैं, डर जाते हैं। प्यार भरी नज़रें आपकी मम्मी की आप देखते हो, कई बार क्रोध भरी आंखें, कई बार किसी को गुस्सा आ जाता है, टीचर को, पापा को, भैया को। उनींदी आंखें, आपको नींद आ रही है वो आंखें, शरारती आंखें, डरावनी आंखें। तो सभी आंखें आई थिंक बच्चों में बड़ा वो होता है। छोटा भी बच्चा आप देखिए जो बोल भी नहीं पाता, अगर कोई घर में ऐसा है बड़ा जो आंखें निकाल के उसको डराता है, तो अगली बार वो आएगा तो पहले ही पहचान लेगा, वो डर जाता है उन आंखों को देखते ही। तो आंखों की भाषा सब समझते हैं, ना कहते हुए वो बहुत कुछ कह देती है, तो I am sure सभी आप समझते होंगे। अगला प्रश्न है, नीचे आंखों से जुड़े कुछ मुहावरे दिए गए हैं, इनका प्रयोग किन संदर्भ में करोगे? पहला मुहावरा है आंख दिखाना। आंख दिखाना मतलब होता है डराना किसी को। क्या अर्थ, क्या मुहावरा, इसको प्रयोग कैसे करोगे? आंखें दिखाकर मोनिका अपने सारे काम करवा लेती है, मतलब डरा कर दूसरों को। नज़र चुराना अर्थात अपनी गलती पर शर्मिंदा होना। आंखों से संबंधित सारे मुहावरे दिए हुए हैं। शाम से जब चोरी के बारे में पूछा गया, वह नज़रें चुराने लगा, मतलब शर्मिंदा हो गया। आँख का तारा, आँख का तारा मतलब बहुत प्यारा। तो बच्चे अपनी माँ की आंखों के तारे होते हैं, मतलब उन्हें बहुत प्यारे होते हैं।
नज़रें फेर लेना, अनदेखा करना, जैसे हमने देखा ही नहीं। कुछ लोग काम निकालते ही नज़रें फेरने लगते हैं, फिर आपको अनदेखा कर देते हैं जब उनका काम हो जाता है तो। अगला है आँख पर पर्दा पड़ना, सच नहीं जानना, मतलब आप चाहकर भी सच जानना ही नहीं चाहते। विनीत की आंखों पर पर्दा पड़ गया है, उसे विनय का झूठ नहीं दिखता। ओके, तो ये आपके कुछ वाक्य प्रयोग हैं। वाक्य प्रयोग आप अपनी तरफ से भी चाहे तो कर सकते हैं, मीनिंग आपको बता दिए गए हैं। नेक्स्ट टॉपिक है माँ। याद आती रतन से अधिक उसकी माँ की आंखों में झलकती उसकी बेबसी। रतन की माँ की आंखों में किस तरह की बेबसी झलकती होगी? रतन की माँ जब अन्य बच्चों को बोलते देखती होगी तो उन्हें रतन के ना बोलने का बहुत दुख होता होगा और यही बेबसी कि वो बेबस है, चाहती है अपने बच्चे को देखे। आप कई बार कोई चीज़ चाहते हैं और आप वो कर सकते हैं तो फिर आप मेहनत करेंगे, उसको प्राप्त करेंगे, लेकिन आप कोई चीज़ चाहते हैं लेकिन आपको पता है वो हो ही नहीं सकता, तो उस टाइम जो आप महसूस करते हैं उसे कहेंगे बेबसी। तो ये जो बेबसी है ये उनकी आंखों में झलकती होगी कि अपने बच्चे को बोलते देखना चाहती है बाकी बच्चों की तरह, लेकिन वो बोल नहीं सकता। और ये है आपका आखिरी प्रश्न आपकी माँ के बारे में। अपनी माँ के बारे में सोचते हुए नीचे लिखे वाक्यों को पूरा करो। मेरी माँ बहुत खुश होती है जब आपको डांटती है क्योंकि, तो ये आपको खुद लिखने हैं, थोड़े से हिंट मैं बता देती हूँ कुछ जनरल सी चीज़ें, क्योंकि माँ तो सभी की एक जैसी ही होती है। तो मेरी माँ बहुत खुश होती है जब मैं कोई अच्छा काम करता हूँ। अगर आप कोई अच्छा काम करेंगे तो सबसे ज़्यादा खुश आपकी माँ होती है। माँ मुझे डांटती है क्योंकि कभी-कभी मैं बहुत शैतानी करता हूँ, तो फिर डांटना भी ज़रूरी है। मेरी माँ चाहती है कि, क्या चाहती है कि मैं कोई गलत काम ना करूँ, किसी का दिल ना दिखाऊँ दुखाऊँ, किसी को परेशान ना करूँ। माँ उस वक्त बेबस हो जाती है जब उनकी कोई बात, मैं उनकी कोई बात नहीं मानता हूँ। वो कुछ कह रही है, आप मान ही नहीं रहे हैं, तो वो लाचार हो जाती है, क्या करे अब, बेबस हो जाती है। मैं चाहता हूँ कि मेरी माँ हमेशा मेरे साथ रहे और मुझसे बहुत प्यार करे। इसी के साथ आपका पाठ ख़त्म होता है। उम्मीद है पाठ आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा और कुछ सीखने को भी मिला होगा। सो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद आपका। क्विज़ इसकी अपलोड कर दी गई है, आप देख लीजिएगा। वर्कशीट बहुत जल्दी अपलोड कर दी जाएगी। Okay, thanks again.